हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे हेल्दी वफल्स, वो भी बनाना से। कोई भी शुगर, कोई भी गुड़ इसमें ऐड नहीं करेंगे, काफ़ी हेल्दी ये बनने वाला है। तो एंड तक ये रेसिपी ज़रूर से देखना। पाँच पके हुए केले लिए थे, जिसको मैंने इस तरह से फॉक की मदद से मैश कर लिया। पके हुए केले में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशंस होता है और स्वीटनेस उसमें ऑलरेडी होती है, तो हमें कोई भी स्वीटनेस ऊपर से ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। एक बाउल मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है, थोड़ा सा नमक डाला है। batter बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दूध का उपयोग किया है। एक गिलास मैंने यहाँ पे दूध लिया है। आप चाहो तो पानी का उपयोग भी कर सकते हो, लेकिन दूध में बनाने से काफ़ी हेल्दी और टेस्टी भी बनता है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा दूध डालकर हमें batter का फॉर्म करना है। कोई भी लम्स ना पड़े, इसीलिए थोड़ा थोड़ा ही करके हमें डालना है और इस तरह से स्पैचुला से हमें हिलाते रहना है, मिक्स करते रहना है अच्छे से। और इसलिए मैंने बड़ा बर्तन लिया है ताकि मिक्स करना आसान रहे। आप भी इस तरह से बाउल में ही batter बनाओ तो आसानी से आप इसको मिक्स कर सकते हो। अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाला। batter हमें अच्छे से मिक्स ही करना है तो इस तरह से हाथ को चलाते रहना पड़ेगा। थोड़ा मैंने यहाँ पे खाने का soda लिया है और फिर सोडे डालने के बाद उसको जल्दी जल्दी मिक्स कर दिया है। फिर इसको ढककर दस मिनट तक रेस्ट दे दिया। batter को हमने रेस्ट दे दिया है तो चलिए अब हम टॉपिंग की तैयारी करते हैं। मैंने यहाँ पे Caremel बनाया था, Sugar Caremel. ये ऑप्शनल है पूरा, बट अगर आप ये इस तरह से ड्रेसिंग टॉपिंग करोगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी Sugar ली थी और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा उसमें पानी डाला था ताकि Sugar जो हमारी Caremel हम बनाएँ तो वो जल ना जाए, और थोड़ा सा मैंने घी लिया था। फिर इस तरह से मैंने थोड़ा सा इसमें सॉल्ट डाला ताकि हमारी जो Caremel है वो स्वीट और थोड़ी सी सॉल्टी लगे। आप देखिए इस तरह से बबल आने लगे तो अब हमें गैस बंद कर देना है। Caremel हमारी रेडी। तो चलिए अब हम waffle बनाते हैं। batter देखिए एकदम fllufy और रेडी हो चुका है। तो अब हम इसके waffle बनाएंगे। waffle मेकर में मैंने दोनों साइड इस तरह से बटर या घी आप किसी का भी उपयोग कर सकते हो। मैंने यहाँ घी का उपयोग किया था। लगाकर फिर इस तरह से बीच में हमें batter को रखना है और waffle मेकर को दो मिनट तक इसको पका देना है। दो मिनट के बाद हम चेक करेंगे तो हमारा waffle रेडी हो चुका है। ये काफ़ी हेल्दी और यूनिक तरीका है। आप इस तरह से बच्चों को एक ज़रूर से खिलाना, बहुत ही टेस्टी और यमी बनता है। waffle बनने के बाद मैंने थोड़ा इसके ऊपर Nutrella डाला था और Caremel Sugar. आप कोई भी टॉपिंग कर सकते हो। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। Like, share, subscribe. Thank you.